हे गाइस, तो मैंने अभी एक थोड़ी देर पहले एक Jio cinema की मूवी देखी जिसका नाम है ek kori prem katha. और सच में यार इतनी बकवास मूवी थी ये कि क्या ही बोलूँ। अगर मैं इसकी कहानी की बात करूँ तो कहानी है एक ऐसे गांव की जहाँ पर एक काफ़ी गंदी प्रथा है कि जो भी नई बहू आती है उसकी वर्जिनिटी चेक की जाती है। मतलब सोच के देखो कितना गंदी चीज़ है यार ये, और इस पर कितनी हार्ड हिटिंग मूवी बनाई जा सकती थी। लेकिन जो राइटर्स हैं उन्होंने क्या हगा है इसके बारे में मैं आगे वीडियो में बात करूंगा। अगर मैं इसी स्क्रीन प्ले की बात करूं तो सच में यार इस मूवी के स्क्रीन प्ले में कुछ भी नहीं है, मतलब सच में कुछ भी नहीं है। स्टार्टिंग का फर्स्ट हाफ तो कैसे निकलता है हमें समझ भी नहीं आता, हमें लगता है यार ये क्या चल रहा है, क्यों चल रहा है यार, इस मूवी का टॉपिक क्या था, क्या होनी चाहिए थी इसके स्क्रीन प्ले, और राइटर्स हमें क्या दिखा रहे हैं, मतलब कुछ भी दिखा रहे थे। फिर सेकंड हाफ भी जिस तरह से जाता है ऑलमोस्ट कुछ भी नहीं होता। और लास्ट के आधे घंटे की अगर मैं बात करूँ पंद्रह बीस मिनट की, तो हाँ उसमें थोड़ी बहुत चीज़ें होती हैं, लेकिन वो भी ऐसी नहीं होती कि जिसके कारण आपका इस मूवी में ये मूवी आप पे कोई इम्पैक्ट डाल पाए और आपको कोई शॉक या सरप्राइज कर पाए, जो कि काफ़ी ज़्यादा बुरी बात थी। जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स की, किसी भी कैरेक्टर में इतनी जान ही नहीं है कि हम किसी भी कैरेक्टर के साथ थोड़ा भी कनेक्ट हो पाए। जो कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स थे वो भी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आए। मतलब सच में यार ये क्यों थे, किस वजह से थे, किस सिचुएशन में थे, क्या कुछ कर रहे थे, मतलब वो तो बस राइटर और डायरेक्टर ही जानते हैं। बात करूँ ट्विस्ट एंड की तो उसके नाम पर भी आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता। मतलब ये चीज़, ये मूवी ऐसे खत्म हो जाती है, मतलब क्यों, मतलब कुछ तो दिखाते हैं यार, कुछ तो होता है इस मूवी में। बहुत सारी चीज़ें जिन पे बात की जा सकती है, लेकिन अगर मैं उन चीज़ों पे बात करने गया तो बस बुराइयां ही करता रहूँगा, जो कि मैं करना नहीं चाहता। बात करूँ एक्टर्स की परफॉर्मेंस की तो सभी एक्टर्स का काम बिलो एवरेज है। फिर से आप किसी की बात करो, पर्सनली मुझे किसी भी एक्टर का काम थोड़ा भी पसंद नहीं आया। बात करूँ डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा खराब है। मतलब डायरेक्टर को पता ही नहीं था वो किस तरह की मूवी बनाना चाहते हैं, इसी कारण से उन्होंने इस तरह की मूवी बनाई है। क्योंकि अगर वो थोड़ा भी सोचते तो इससे तो काफ़ी बेहतर मूवी बनाते। मतलब कोई एक नौसिखिया डायरेक्टर भी इससे बेहतर मूवी बना सकता है, मेरा ऐसा मानना है। लेकिन डायरेक्टर ने का, का काम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। बात करूँ एडिटिंग की तो वो भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर होनी चाहिए थी। बात करूँ प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वो बिलो एवरेज है। तो ओवरऑल मुझे तो ये मूवी बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। मैं तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर पाऊँगा इस मूवी को, क्योंकि इस मूवी का जो टॉपिक है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, लेकिन जो एग्जीक्यूशन है वो बकवास है। इसी कारण से मैं तो इस मूवी को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। लेकिन फिर भी अगर आप लोगों ने मूवी देख ली तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।